बीजेपी और आरेसेस के बीच तकरार क्या है पूरा मामला तो शुरुवात होती है चुनाव के दरान जब बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने इंडियन एक्स्प्रिस को दिये एक इंटर्व्यू में कहा शुरुवात में हम अक्षम थे थोड़े कमजोर थे आरेसेस को नहीं मिल रही थी आरेसेस के कारी करता जमीन पर देखने को नहीं मिल रहे थे तो इंडियन एक्स्प्रिस के एक इंटर्व्यू में जेपी नड्डा ने ऐसा कहा इसके बाद हुआ क्या इसके बाद बीजेपी जिसने नारा दिया था अब की बार 400 पार अपने दम पे बह बहुमत जुटाने में असफल रही और यहां तक की अयोध्या जैसे सीट जहां राम जन भूमी पर भवे मंदर का निर्मान किया गया और उसका काफी प्रचार प्रसार किया गया बीजेपी वहां भी हार जाती है भाजपा को कुल सीटे जितनी मिलती है वो सीटे बहुमत के आकरे से काफी कम थी भाजपा को कुल 240 सीटे मिलती है जो कि बहुमत के आकरे से काफी कम थी और फिर शुरू होता है आरेसेस की ओर से टिका टिपनी बयान बाजी आरेसेस प्रमुख मोहन भागवत ने बयान दिया एक इवेंट के दौरान कि जो सच्ची सेवक हैं जिने वा नहीं आता है कि मैंने किया है वही सेवक कहने का असली अधिकारी होता है यह सारी बाते मोहन भागवत कह रहे हैं साथ में जब वो इवेंट में बोल रहे थे तो उन्होंने कई बार अलग-अलग टॉपिक पे बात करी जिसको जो टिपनिकार है वो डिरेक्ट कटाक्ष मान रहे थे बीजेपी के ऊपर यहां तक कि उन्होंने मनिपूर की भी बात करी अब एक साल से मनिपूर शांती की रहा देख रहा है उसके पहले दस साल शांतर रहा है पुराना गन कल्चर समाप तो हो गया ऐसा लगा और अचानक जो कलह वहां पर उपज गया यह उपज आया उसकी आग में अभी तक जल रहा है त्राही त्राही कर रहा है कौन उस पर जान देगा प्राथमिक्ता दे के उसका विचार करना यह करता भी है और उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि सरकार को मनिपूर के उपर ध्यान देना चाहिए दूसरी बात RSS की जो पत्रिका है और्गनाईजर उसमें भी एक लिख लिखा गया जो लेक लिखा गया उसमें भी BJP के उपर काफी तीखी टिपनी की गई संग से जोरी इस पत्रिका में छबी लेक में यह सुझाव दिया गया कि भाजपा नेताओं और कारिकरताओं ने लोगसभाव चुनाओं में मदद के लिए RSSS से संपर्क नहीं किया जिससे पार्टी का प्रदर्शन संतोष जनक नहीं रहा और्गनाइजर के रीसेंट एडिशन में पब्लिष्ट इस लेक ने चुनाओ पडिनाम को अती आत्म विश्वास से भरे भाजपा नेता और कारकरता के लिए एक वास्तविक जाच कहा है यानि कि उन्होंने ये कहा कि ओवर कॉन्फिदेंस की वज़े से उनको रियालेटी चेक मेली इसमें यह भी कहा गया कि नेता सोशल मीडिया पर पोस्ट शेर करने में वैस्त थे उन्होंने जमीनी स्थर पे काम नहीं किया वे अपने बुलबुले में खुश थे और जमीन की आवाज को वो सुन नहीं रहे थे उसके बाद क्या हुआ इतना बवाल क्यों मचा हुआ है जो RSS के एक वरिश नेता है इंद्रेश कुमार उन्होंने BJP को अहंकारी और विपक्ष इंडिया ब्लॉक को राम बिरोधी करार दिया अभी रीसिंटली उन्होंने ये बयान दिया है इंद्रेश ने कहा कि राम सब के साथ न्याई करते हैं 2024 के लोकसभा चुनाव को ही देख लीजे जिन्होंने राम की भक्ति करी लेकिन उनमें धीरे धीरे अहंकार आ गया उस पार्टी को समसे बड़ी पार्टी घोषित कर दिया गया अभी इस 2024 में भी राम राजय का विधान देखिये योग तंत्र के परण्मे कैसा है जिन्होंने राम की धक्ति की और धीरे-धीरे एहनकार आ गया उस पार्टी को सबसे बड़ी पार्टी वोचित कर दिया और उसका और जो पूरा उसको मत मिला चाहिए जो शक्ति मिलने चाहिए वो धन्वान ने एहनकार के कारण गया यहां वो डिरेक्ट बीजेपी को इंगित कर रहे हैं वो कह रहे हैं जिन्होंने राम की भक्ति करी लेकिन धीरे-धीरे अहनकारी होगे वो पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनके उबड़ी लेकिन जो वोट और टाकत मिलनी चाहिए थी वो भगवान ने उनके अहनकार के कारण रोक दी अब यह situation काफी interesting है अब यहां पर देखना होगा कि BJP किस तरीके से इस situation से deal करती है यहां यह भी देखना होगा कि प्रधानमंतरी मोदी, अमिच्छा, जेपी नडड़ा और जितने भी कदावर नेता है वो किस तरीके से RSS से मान मनुवल करते हैं क्योंकि यह बात साफ दिख रही है कि RSS और BJP में एक तीखी टीप का टिपनी हो रही है इसको बिल्कुल ही आप नकार नहीं सकते हैं RSS आक्रामक है, BJP के तरफ से इस तरीके से अभी तक कोई बयान नहीं आया है, तो अब आगे देखना होगा कि किस तरीके से इस सिचुएशन में BJP अगला कदम उठाती है आप देख रहे हैं जिफी न्यूस, मैं हूँ नील